तो स्वागत है आप सभी का bnn news के एक बिल्कुल ही नए एपिसोड के अंदर, जहां सिर्फ एक ही वीडियो के अंदर हम पूरे हफ्ते की सारी लेटेस्ट न्यूज को जानते हैं। और हर बार की तरह इस हफ्ते भी कई सारी कमाल की न्यूज सामने आई है। एंड इसीलिए आज आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए ताकि आपसे कोई भी न्यूज मिस ना हो। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप में से कोई भी हमारे चैनल को पहली बार देख रहा है तो वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लें ताकि जैसे हमारे चैनल की कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो वैसे आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकें। बाकी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें और कमेंट्स के अंदर भी bnn news जरूर लिखें। आप सभी के लाइक्स और कमेंट्स हमें मोटिवेशन देते हैं, इसीलिए लाइक और कमेंट जरूर करना। तो आइए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Marvel की न्यूज़ के बारे में। एंड इस हफ्ते Marvel की तरफ से काफी बड़ी खबर सामने आई है। असल में Marvel कंपनी को 85 इयर्स पूरे हो चुके हैं, क्योंकि Marvel की जो मेन कंपनी है उसकी शुरुआत हुई थी साल 1939 के अंदर, और साल 1939 से लेकर साल 2024 तक Marvel को पूरे 85 इयर्स पूरे हो चुके हैं। एंड इसीलिए अपनी 85 इयर्स पूरे होने की खुशी में Marvel एक नई कॉमिक सीरीज निकाल रहा है। एंड इस कॉमिक सीरीज का नाम होगा Marvel कॉमिक्स फॉर डमीज। और ये कॉमिक सीरीज बेसिकली छह पार्ट की एक ऐसी छोटी सी कॉमिक सीरीज होगी जिसके अंदर Marvel कॉमिक्स के 85 इयर्स में होने वाली सारी घटनाओं के बारे में बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से बताया जाएगा। और इस कॉमिक की इन्हीं सारी छह सीरीज में से जो पहली सीरीज होगी वो सीरीज पूरी तरह से कैप्टन अमेरिका के ऊपर बेस्ड होगी, जो कि रिलीज होगी अगले साल के फरवरी महीने के अंदर। सो अगर आप लोग Marvel के कट्टर वाले फैन हैं तो आप लोग भी इस वाली कॉमिक सीरीज को चेकआउट कर सकते हैं। हालांकि बड़ा सवाल तो यही रहेगा कि ये वाली कॉमिक सीरीज इंडिया में अवेलेबल होगी भी या नहीं। हालांकि इस वाली कॉमिक सीरीज के अलावा Marvel ने एक वीडियो भी रिलीज करी है और इस वीडियो के जरिए Marvel ने अपने 85 इयर्स को सेलिब्रेट करा है और सारे फैंस को thank you बोला है। मैं इसी वीडियो में दिखने वाले कुछ मेन मेन क्लिप्स को आपके सामने दिखा रहा हूँ, आप चाहे तो इन्हें रोककर भी देख सकते हैं। वैसे इन सब के साथ ही Marvel वालों ने डेयरडेविल बॉर्न अगेन, थंडरबोल्ट्स और Captain America Brave New World से रेड हल्क की भी फोटो शेयर करी है। और वैसे अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको पता लगेगा कि ये वही सारी इमेजेस हैं जो कि D23 एक्सपो इवेंट के दौरान ही लीक हो गई थी। लेकिन हाँ, अब Marvel ने इन्हें ऑफिशियली रिलीज कर दिया है, वो भी एचडी के अंदर। तो चलिए अब आ जाते हैं डेडपूल 3 के ऊपर। अब डेडपूल 3 से सबसे पहले काउबॉय पूल का एक कॉन्सेप्ट आर्ट सामने आया है और ये बेसिकली मूवी में डेडपूल का एक ऐसा वेरिएंट होता है जो कि एक काउबॉय होता है। इनके अलावा डेडपूल 3 मूवी से कई सारे बिहाइंड द स्क्रीन के शॉट्स को भी रिलीज किया गया है एंड इन सारे शॉट्स में आप सभी डेडपूल को उसके बॉडी डबल के साथ देख सकते हैं एंड इवन वुल्वरीन को भी उसके बॉडी डबल के साथ देखा जा सकता है। वैसे ये बिहाइंड द स्क्रीन की कई सारी इमेजेस सामने आई है, इसीलिए मैं इन सबको जल्दी जल्दी दिखा रहा हूँ, लेकिन अगर आपको इन्हें देखना हो तो आप रोककर भी देख सकते हैं। हालांकि इन सारी इमेजेस के साथ साथ कुछ ऐसी भी इमेजेस सामने आई हैं जिनमें वीएफएक्स से पहले के और वीएफएक्स के बाद के शॉट्स दिखाए गए हैं। एंड अगर इन सारी फोटोज को भी अगर आप रोककर नोटिस करेंगे तो आपको Marvel के कमाल के वीएफएक्स की बहुत सारी डिटेलिंग मिल जाएगी। वैसे ये इमेजेस भी कई सारी हैं, इसीलिए अगर आप इन्हें भी देखना चाहे तो रोककर देख सकते हैं। हालांकि इन सब के साथ ही डेडपूल 3 मूवी से एक बिहाइंड द स्क्रीन का इमेज ऐसा भी सामने आया है जो कि ठीक उसी टाइम का सीन होता है जिस टाइम पर डेडपूल के मरने पर थॉर रो रहा होता है। लेकिन हाँ, इस वाली फोटो के अंदर आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर डेडपूल के साथ एक दूसरे स्टंट आर्टिस्ट को यूज किया गया है एंड इसी के चेहरे के ऊपर वीएफएक्स का यूज करके इसे थॉर जैसा दिखाया गया है। इन सब के साथ ही डेडपूल 3 मूवी के कुछ डिलीटेड सीन्स भी सामने आए हैं, जिनमें से एक सीन के अंदर ये भी दिखाया गया है कि जब वॉइड के अंदर फाइट खत्म होती है तब उस फाइट के बाद गैम्बिट भी जिंदा बच जाता है। एंड आप यहाँ पर इन सारी इमेजेस के अंदर गैम्बिट को नोटिस कर सकते हैं, जो कि सबके मरने के बाद अभी भी जिंदा है। और अब क्योंकि Marvel ने इसे जिंदा रखा है, इसीलिए हो सकता है कि Mcu वाले इसे आगे भी किसी और मूवी के अंदर यूज करें। हालांकि डेडपूल 3 को लेकर Marvel ने भी एक वीडियो रिलीज करी है और बेसिकली इस वाली वीडियो के अंदर Marvel ने पूरी मूवी को लेकर बहुत सारे ईस्टर एग्स और रेफरेंस दिए हैं। जैसे कि इन सारी इमेजेस के अंदर आप ये देख सकते हैं कि डेडपूल 3 के अंदर जो भी सीन्स दिखाए गए हैं और जो सारे कैरेक्टर्स दिखाए गए हैं, उन सारे सीन्स के साथ साथ Marvel ने उनकी कॉमिक बुक्स को भी अटैच कर दिया है और इस बात को शो कर दिया है कि ये सारे सीन्स और कैरेक्टर्स Marvel कॉमिक्स के अंदर कब कब और कहां कहां आए थे। एंड इसीलिए अगर किसी ने इस मूवी को नहीं देखा है और वो इस वीडियो को देख लेगा तो उसके लिए पूरी मूवी स्पॉइल हो जाएगी। चलिए अब इसके आगे बात करते हैं अगाथा ऑल अलोंग सीरीज के बारे में। तो बेसिकली अगाथा की जो सीरीज है वो हमें अगले महीने देखने को मिलने वाली है। लेकिन हाँ, इस वाली सीरीज के अंदर एक ऐसा कैरेक्टर होने वाला है जिसे एक्टर जो लॉक प्ले करने वाले हैं। लेकिन हाँ, बड़ी खबर तो ये है कि एक्टर जो लॉक अगाथा सीरीज के अंदर एक एलजीबीटीक्यू कैरेक्टर को प्ले करने जा रहे हैं, यानी कि एक गे कैरेक्टर को। एंड जो ये एक्टर है यानी कि जो लॉक, वो रियल लाइफ के अंदर भी एक एलजीबीटीक्यू है। एंड अब क्योंकि Marvel की वेलकरी यानी कि actress Tessa Thompson already LGBTQ community से बिलोंग करती हैं, एंड अब इसीलिए Mcu में जो लॉक के देखने के बाद ही Marvel के अंदर टोटल ऐसे दो एक्टर्स हो जाएंगे जो कि एलजीबीटीक्यू होंगे। तो यही कुछ थी इस हफ्ते की Marvel की न्यूज। अब Marvel के आगे चलिए बात करते हैं डीसी और कुछ अदर न्यूज के बारे में। इनमें सबसे पहले जेम्स गन के नए डीसीयू के जो सुपरमैन है यानी कि एक्टर डेविड कोरनस्वर्ट, उन्होंने कई सारी फोटो शेयर करी है और इन सारी फोटोज में आप ये नोटिस कर सकते हैं कि उन्होंने ना सिर्फ सुपरमैन की टी शर्ट पहनी है बल्कि इनके साथ ही वो जिन एक्टर्स के साथ खड़े हैं वो उनकी सुपरमैन मूवी के अंदर द इंजीनियर को प्ले कर रही हैं और उनके अलावा इन बाकी फोटोज के अंदर ये उनके पेरेंट्स हैं। सुपरमैन के साथ ही बात करें बैटमैन की, तो बैटमैन को लेकर ये अपडेट सामने आया है कि रॉबर्ट पैटिंसन की जो द बैटमैन मूवी है उसी मूवी के ऊपर एक गेम बनने जा रही है और बैटमैन की ये वाली गेम द बैटमैन के यूनिवर्स के ऊपर ही बेस्ड होगी। वैसे ये गेम कब तक रिलीज होगी इस बारे में कोई अपडेट नहीं दिया गया है। हालांकि इनके साथ ही सुपरमैन एंड लुइस की जो सीरीज थी उसका फिनाले सीजन सत्रह अक्टूबर को आने वाला था, लेकिन अब इस सीरीज की रिलीज डेट को प्रीपोन कर दिया गया है क्योंकि जहां ये पहले सत्रह अक्टूबर से आ रही थी वहीं पर अब ये रिलीज होगी सात अक्टूबर से, मतलब कि पूरे दस दिन पहले। अब इसके आगे बात करें हेलबॉय की, तो अगले महीने जो हेलबॉय की नई मूवी आ रही है यानी कि हेलबॉय द क्रुक्ड मैन, उस मूवी से हेलबॉय का पहला पोस्टर सामने आ चुका है। पोस्टर देखने में काफी बढ़िया लग रहा है एंड इसलिए अब देखना यही है कि हेलबॉय की मूवी कैसी होती है। इसके साथ ही मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर बताया था कि सोनिक थ्री मूवी बीस दिसंबर को आ रही है, लेकिन अब इस बात को भी कंफर्म कर दिया गया है कि Mufasa the Lion King movie भी इसी तारीख को आएगी, यानी कि सोनिक थ्री और मुफासा द लायन किंग दोनों क्लैश होने वाले हैं, वो भी बीस दिसंबर को। वैसे आप इन दोनों मूवीज में से किसके लिए ज्यादा एक्साइटेड है आप उसका नाम कमेंट्स में जरूर बताना। अब इसके आगे स्नो व्हाइट की live action movie. Basically Disney वालों ने कुछ टाइम पहले ही प्लान करा था कि वो स्नो व्हाइट के ऊपर एक लाइव एक्शन मूवी लेकर आएंगे, लेकिन जैसे उन्होंने इसका ट्रेलर यूट्यूब पर डाला वैसे कुछ ही टाइम के अंदर इसके ट्रेलर पर एक मिलियन से भी ज्यादा डिसलाइक्स आ गए, मतलब कि दस लाख से भी ज्यादा लोगों को इसका ट्रेलर पसंद ही नहीं आया। और अब क्योंकि लोग ट्रेलर को देखकर इतना गुस्सा है इसीलिए मैं यहीं से कह सकता हूँ कि अगर ये मूवी रिलीज होती है तो ये बहुत ही बड़ा डिजास्टर साबित होगी। चलिए अब इन सब के आगे कुछ एनिमे न्यूज की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले Jujutsu Kaisen. Basically Jujutsu Kaisen को लेकर इस बात को कंफर्म कर दिया गया है कि इसके ऊपर एक प्रॉपर मूवी आने वाली है जो कि रिलीज होगी अगले साल यानी कि साल दो हज़ार पच्चीस के अंदर। एंड जुजुत्सु काइसेन की इस वाली मूवी का नाम होगा hidden inventory and premature death.
और वैसे इस मूवी के एक पोस्टर को भी रिलीज कर दिया गया है, लेकिन इसके ऊपर सब कुछ जापानीज में लिखा है। इसके अलावा बात करें आर्केन एनिमे की तो इसका सीजन टू भी काफी जल्दी आने वाला है एंड इसके लिए नेटफ्लिक्स वालों ने इसके पोस्टर को भी रिलीज कराए और पोस्टर के साथ साथ इस बात को कंफर्म कर दिया है कि इसका सीजन टू इसी साल के नवंबर महीने में आ जाएगा। और इसके आगे बात करें ओशिनो एनिमे के बारे में तो इस एनिमे का सीजन वन भी लोगों को काफी पसंद आया था, इसीलिए अब इसका सीजन टू भी सितंबर महीने के ग्यारह तारीख से स्टार्ट हो रहा है एंड इसके सीजन टू के अंदर टोटल दस एपिसोड्स होंगे। अगर आपको ये वाला एनिमे पसंद हो तो आप इसके सीजन टू को चेकआउट कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं वीडियो के आखिरी न्यूज के बारे में और ये न्यूज काफी फनी है। बेसिकली आप सब स्पंज बॉब स्क्वायर पैंट्स के बारे में जानते होंगे जो कि एक काफी फेमस कार्टून है एंड इसी वाले कार्टून के अंदर एक बर्गर मिलता है जिसे क्रैबी पैटी कहते हैं। सो इस कार्टून में दिखने वाले इसी वाले बर्गर को वेंडी बर्गर्स नाम की कंपनी रियल लाइफ में बनाने जा रही है। वैसे आप लोग मुझे बताइए कि अगर कोई कार्टून वाला बर्गर आपको रियल लाइफ में बनाकर दिया जाए तो क्या आप उसे खाएंगे या फिर नहीं? इस बारे में कमेंट्स के अंदर जरूर बताना। सो दोस्तों यही थी वीडियो इस हफ्ते के bnn news के ऊपर। वैसे आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताएं और अगर आप सभी का कोई और रिकमेंडेशन हो तो आप वो भी मुझे कमेंट्स के अंदर बता सकते हैं। बाकी अगर आपको हमारे चैनल की ऐसी और भी कमाल की वीडियोस देखनी हो तो उसके लिए आप सभी हमारे चैनल को चेकआउट कर सकते हैं एंड मुझे उम्मीद है कि आपको वो सारी वीडियोस बहुत पसंद आएंगी। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।